लोगों को कभी न कभी दातों में दर्द की समस्या का सामना करना पड़ता है दातों में जब दर्द होता है तो बरदार्श से बाहर हो जाता है ऐसे में आज हम आपको बताएंगे दातों में दर्द के लिए घरेल उपाए नसर डाले इस रिपोर्ट पर दातों में दर्द होने की कई वज़ा हो सकती है कभी दातों में कीडे लग जाने की वज़ा से दर्द होने लगता है तो कभी मसूडों में कोई तकलीफ दात दर्द को बढ़ा देती है लेकिन दर्द शुरू हो जाने पर इतना आसहनिय होता है कि कुछ खाने पीने का भी मन नहीं करता दात में दर्ध होने पर लोग तुरंट डेंटिस्ट के पास जाते हैं हलंकि कई घरेलू उपाए हैं जिन्हें अपनाने से दात दर्ध में तुरंट आराम मिल सकता है नमक का पानी एक कप गर्म पानी में एक बड़ा चमच नमक मिलाएं और इस पानी का एक घूट लें और कुल्ला करें इससे आपके मुँः और दातों को साफ करने में मदद मिलती है यह बैक्टीरिया को भी मारता है और आपके मसुडों को साफ करता है साथ ही सूजन को भी कम करता है हल्दी हल्दी एक शक्तिशाली एंटिसेप्टिक और एंटी इंफ्लमेटरी जड़ी बूटी के रूप में जानी जाती है ये दर्द और सूजन को दूर करने में मदद करती है ये बैक्टीरिया को मारने के लिए भी जानी जाती है आप या तो एक लास हल्दी वाला दूद पी सकते हैं या हल्दी पाउडर या पानी का पेस्ट बनाकर अपनी मसूडों पर लगा सकते हैं लॉंग एक अद्भुत जड़ी बूटी की तरह दाद दर्द का इलाज करने में मदद कर सकती है लॉंग में औश्थिये गुर्ण मौजूद होते हैं ये किताडूओं को खत्म करता है आप बस एक लॉंग को अपने मुँ में रख सकते हैं और इसे चूसते रह सकते हैं इससे आपको दर्द में तुरंत आराम मिलेगा लहसुन, दात दर्द होने की समस्या में लहसुन की कली को नमक में मिक्स करकर प्रभाविण जगे पर लगाने से आराम मिलता है इसके अलावा रोज सुबह लहसुन की एक कली को चबाने से दातों के दर्द से राहत मिलती है साथी दात मझबूत होते हैं हेल्थ लाइफ की रिपूर्ट